एक राजा था जो बहुत सारे युद्ध लड़ चुका था और जीता भी था लेकिन अपने अंतिम युद्ध में वो बहुत घैल हो गया था उसकी जान तो बच गई लेकिन उस युद्ध में उसको एक आँख और एक पैर खोड़ा पड़ा वो राजा बहुत समझदार और दयालू था उसके राज़े में सब लोग खुश और स्वस्थ थे एक दिन राज़ा अपने महल के हॉल में से जा रहा था और वहां उसने अपने पूरवजों की पेंटिंगs लगी हुई देखी उसके सभी पूरवजों की पेंटिंगs बहुत सुन्दर थी उन पेंटिंगs में से पूरवजों का साहस और सुन्दरता दोनों दिखाई दे रहे थे उसने सुचा कि एक दिन आएगा जब उसके बच्चे उसी हॉल में आएंगे और उन पेंटिंग्स को देखकर अपने पूरवजों को याद करेंगे लेकिन राजा की एक भी पेंटिंग वहाँ पर नहीं लगी हुई थी पेंटिंग बनेगी उसके हिसाब से इनाम दिया जाएगा सारे पेंटर्स यह सोच के फरेशान थे कि राजा की सुन्दर पेंटिंग कैसे बनाई जा सकती है क्योंकि उसके एक पैर और एक आख नहीं है अगर राजा को पेंटिंग पसंद नहीं आई और वो गुसा हो गया तो क्या होगा ऐसे में राजा मौत के सजा भी दे सकता है यह सोच कर किसी भी पेंटर ने सामने आने की हिम्मत नहीं की राजा और उसके मंतरी ऐसे पेंटर का इंतजार कर रहे थे जो राजा की अच्छी पेंटिंग मना सके थोड़ी देर के लिए सब तरफ साइलेंस था तभी एक पेंटर सामने आया और बोला मैं आपकी पेंटिंग बनाऊंगा सब उसकी तरफ देखने लगे और सोचने लगे कि अब ये वेचारा मारा जाएगा पेंटर ने पेंटिंग बनाने के लिए एक सब्ता का समय मांगा राजा ने खुशी से उसकी बात मान ली एक सब्ता के बात वो समय आ गया जब पेंटर को अपनी पेंटिंग राजा के सामने रखनी थी राजा के दरबार में बहुत भीड जमा हो गई सब ये देखना चाहते थे कि पेंटर एक ऐसे राजा की सुन्दर पेंटिंग कैसे बना सकता है जिसके पास एक आँख और एक पेंट नहीं है लेकिन जैसे ही पेंटर ने अपनी पेंटिंग सब के सामने रखी तो सब हैरान रह गए राजा को भी अश्चर्य हुआ पेंटर ने एक ऐसी पेंटिंग मनाई थी जिसमें राजा एक घोड़े के उपर बैटा हुआ था जहां से उसका एक पैर ही दिख रहा था उसने एक धनुष पकड़ रखा था और एक आँख बंद करके तीर से निशाना लगा रहा था ये एक बहुत ही शांदर पेंटिंग थी राजा ये देखकर बहुत खुश हुआ कि पेंटर ने उसकी डिसेबिलिटीज को छुपाते हुए बहुत ही सुन्दर पेंटिंग मनाई थी उस पेंटर को बहुत सारे इनान दिये गए दोस्तों ज़्यादातर लोग दूसरों की कमिया देखते हैं लेकिन ऐसा करते समय वो ये भूल जाते हैं कि सब में कुछ खूबिया और कुछ कमिया होती है अगर सिर्फ दूसरों की कमिया देखने के आदत लग जाए तो हमारा attitude ही negative बन जाता है और फिर अपनी जिंदगी की हर situation में सिर्फ negativity दिखाई देती है इसलिए हमको सिर्फ दूसरे लोगों की अच्छी बाते देखनी चाहिए और उनकी कमियों को ignore कर देना चाहिए क्योंकि दूसरों की कमिया देखने से उनका नहीं बलकि आपका नुकसान होता है हमारी सोच ही ये decide करती है कि हमारा future कैसा होगा positive सोचने से हर problem का solution निकालने के आदत बन जाएगी और negative सोचने से छोटी सी problem भी बहुत बड़ी बन सकती है सकारात्मक सोच सोने की खोज जैसी है जो इसको खोज लेता है उसका जीवन मुल्लेवान हो जाता है ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए सबस्क्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में